नमस्ते दोस्तों, Game Segment चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। मुझे आशा है आप सब लोग अच्छे होंगे। आज हम Assassin's Creed Brotherhood को कवर करने जा रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। Assassin's Creed की कहानी, जैसा कि आप शायद जानते ही होंगे, Templars से भागने के बाद डेसमंड एक बार फिर दुश्मनी में डूब जाता है, क्योंकि लुसी और उसकी टीम एजियो के स्मृति स्थान के अंदर आखिरी सुरक्षित घर की ओर बढ़ती है। श्रोता, डेसमंड अपने पूर्वज को उस तिजोरी से बाहर निकलते हुए देखता है जहां उसने मिनर्वा नाम के एक अजीब प्राणी की खोज की थी। एजियो ने जो देखा उससे भ्रमित हो गया और यह जानकर आश्चर्यचकित हो गया कि रोड्रिगो भाग गया है। उसने उसे जीवित छोड़ दिया। अपने चाचा मारियो की सहायता से एजियो और उसके दोस्त एक बार फिर अपने विला में लौट आए। सबसे पहले एजियो शांति में है, यह मानते हुए कि प्रतिशोध का उसका मिशन समाप्त हो गया है। रोड्रिगो किसी भी तरह से बदला नहीं लेना चाहेगा। जैसा कि हम में से बाकी लोगों को उम्मीद थी, Templars का काम अभी तक पूरा नहीं हुआ है। सेसरे Borgia के नेतृत्व में टेम्पलर बलों ने शहर पर हमला किया। विला नष्ट हो गया है और एजियो घायल हो गया है। और ईडन का सेब प्राप्त करने के बाद सेसरे मारियो को मार देता है, जैसा कि एजियो देख रहा है। हालांकि वह घायल हो गया है, एजियो सेसरे का पीछा करने में सफल हो जाता है, लेकिन जल्दी ही घायल होकर मर जाता है। इन घटनाओं के घटित होने के बाद डेसमंड दुश्मनी से जागता है और उसकी टीम एजियो के विला के अवशेषों पर पहुंच जाती है, जहां वे विला के नीचे एक हत्यारे के अभयारण्य के भीतर एब्स्टर्गो से छिपने की उम्मीद करते हैं। अपनी नई क्षमताओं के साथ अंदर फिसलना, जो उसने ब्लीड इफेक्ट से सीखी है, जो तब होता है जब आप अंदर होते हैं। दुश्मनी बहुत लंबी है और आप सीख जाते हैं कि वैसा व्यक्ति कैसे बनना है। डेसमंड जल्दी से दूसरों के लिए अभयारण्य को खोल देता है, वहां बिजली स्रोतों को फिर से स्थापित करता है। अभयारण्य के भीतर डेसमंड को दीवार पर एजियो की छवियां और अजीब लिखावट दिखाई देती है और एक बार अंदर जाने के बाद लूसी बताती है कि उन्हें इस उम्मीद में ईडन के सेब को खोजने की जरूरत है कि वे उस घटना को रोक सकें जिसके बारे में मिनर्वा ने उन्हें चेतावनी देने की कोशिश की थी। नई शत्रुता स्थापित करने के बाद डेसमंड एक बार फिर अपने पूर्वजों की यादों में उतर जाता है। वह एजियो के साथ Rome में वापस जागता है और जल्दी ही एक पुराने दोस्त और साथी हत्यारे निकोलो मैकियावेली से मिलता है। एजियो यह जानकर हैरान है कि हत्यारे Templars और उनके भ्रष्टाचार के खिलाफ युद्ध में हार रहे हैं। अपने चाचा मारियो के प्रति प्रतिशोध की शपथ लेते हुए और एक बार फिर से ईडन के सेब को हासिल करने की उम्मीद करते हुए एजियो Rome को Templars के प्रभाव से मुक्त कराने के लिए निकल पड़ता है। टेम्पलर बलों के खिलाफ लड़ने में उसे चार साल लग गए और इस समय में वह हत्यारे के आदेश को फिर से बनाना शुरू कर देता है, भर्ती करता है नौसिखियों, साथ ही शहर के महान संघ के भीतर संबंधों को फिर से स्थापित करना। हत्यारे के आदेश के एक बार फिर से मजबूत और एकजुट होने के साथ एजियो ने टेम्पलर उत्पीड़न के खिलाफ लड़ने के लिए पूरे देश में टीमें भेजना शुरू कर दिया। उनके काम के लिए उन्हें हथियारों का गुरु नामित किया गया है। हालांकि सेसरे को एजियो के काम और हथियारों के पुनर्निर्माण के बारे में पता चलता है, इसलिए वह अधिक धन, अधिक पुरुषों और सेब की शक्ति की आशा में अपने पिता रोड्रिगो पोप के पास जाता है। लेकिन पोप सेसरे को सूचित करके हत्यारे के आदेश को भड़काना नहीं चाहते हैं कि उन्हें उन पर हमला नहीं करना चाहिए था, कि उन्हें उन्हें अकेला छोड़ देना चाहिए था, और वह जानते थे कि अंततः ऐसा होगा। लेकिन वह यह भी जानते हैं कि उनका बेटा अपने लक्ष्य से पीछे नहीं हटेगा। वह चेजरी अपने हथियारों से अपमानित महसूस करता है और यह साबित करने पर जोर देता है कि बोर्गियास हथियारों से अधिक शक्तिशाली हैं। इसलिए रोड्रिगो पोप अपने बेटे को जहर देने का प्रयास करता है, लेकिन सेसरे को अपने पिता की साजिश का पता चल जाता है और वह उसे मार डालता है।
सेसरे को यह नहीं पता कि एजियो वास्तव में कैस्टल के अंदर घुस गया था और उसने उसे रोड्रिगो की हत्या करते देखा था। सेसरे को सेब के स्थान के बारे में पता चलता है और वह एजियो के साथ उसका पीछा करने निकल पड़ता है। और सौभाग्य से हत्यारा पहले सेब तक पहुँचने में सफल हो जाता है। कलाकृतियों की उह, विशाल शक्ति का उपयोग करते हुए एजियो सेसरे की सेना को तोड़ने में कामयाब होता है। फिर अपने साथी हथियारों की सहायता से वह Rome के द्वार पर सेसरे के खिलाफ लड़ता है। हालाँकि लड़ाई तब बाधित हो जाती है जब नए पोप की सेनाएँ आती हैं और रोड्रिगो की हत्या के लिए उसे गिरफ़्तार कर लेती है। जैसे ही उसे ले जाया गया, सेसरे ने एजियो से कहा कि वह लंबे समय तक जंजीरों में नहीं रहेगा। इन शब्दों ने एजियो को चिंतित कर दिया और उसने भविष्य को देखने के लिए सेब का उपयोग किया। उसने देखा कि चेजारे सही था कि वह कैद में नहीं रहेगा, इसलिए एजियो यह विश्वास करते हुए अकेले ही चल पड़ता है कि उसका भाईचारा उसके बिना जीवित रहेगा। पंद्रह सात में जब एजियो ने अंततः छेजारे को पकड़ लिया, उस आदमी का सामना करने के लिए वियना की घेराबंदी के माध्यम से लड़ते हुए महल की दीवारों पर अंतिम लड़ाई में एजियो ने छेजारे का सामना किया। लेकिन हार में भी छेजारे ने दावा किया कि वह मनुष्य के हाथों नहीं मरेगा। एजियो सहमत हो गया, जिससे सेसरे की मृत्यु भाग्य के हाथों हो गई। और इन शब्दों के साथ उसने उसे महल की दीवार से नीचे फेंक दिया। चौंकाने वाली बात यह है कि गिरने से उसकी मौत हो गई। तो एक तरह से वह अपनी मृत्यु के बारे में गलत नहीं था और अपने मिशन के साथ ऊह अंततः समाप्त हो गया। एजियो एक बार फिर Rome शहर लौट आया, जहाँ उसने सेब को सांता मारिया आर्टिसियोल के नीचे एक तिजोरी के भीतर छिपा दिया। एनिमा से बाहर आकर टीम को तुरंत पता चल गया कि अभयारण्य की दीवार पर अजीब लिखावट है। क्या वे बोले गए पासवर्ड हैं जिनकी उन्हें उस तिजोरी के अंदर जाने के लिए आवश्यकता होगी? Rome की ओर बढ़ते हुए डेसमंड जल्दी से अंदर चला जाता है, जहाँ उसे पहली सभ्यता का एक और होलोग्राम मिलता है। यह अचानक समय रुक जाता है। उसके चारों ओर और उसके सामने जूनो खड़ा है, जो बताता है कि डेसमंड वास्तव में उसकी जाति का वंशज है और वह उसका दुश्मन है। वह बताती है कि एक महिला है जिसे गेट के माध्यम से उसके साथ जाने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। डेसमंड के लिए इन शब्दों का कोई मतलब नहीं है, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे ही समय फिर से बहने लगता है, डेसमंड को पता चलता है कि जूनो ने उसके शरीर पर नियंत्रण कर लिया है। वह उसे कमरे में ज़बरदस्ती ले जाती है और अपने छिपे हुए ब्लेड का उपयोग उ लूसी के पेट में वार करने के लिए करती है। वे दोनों डेसमंड के साथ ज़मीन पर गिर गए और कोमा में चले गए, क्योंकि लूसी का उसके सामने खून बह रहा था। और यही भाईचारे की कहानी है। अब उन लोगों के लिए जो सोच रहे हैं, इन Assassin's Creed विद्या वीडियो के साथ हमारी योजना प्रत्येक गेम को करके शुरू करने की है, आपको यह बताते हुए कि वे सभी एक साथ कैसे जुड़ते हैं। फिर हम एक मास्टर टाइमलाइन बनाने जा रहे हैं, जिसमें मैं वह सब कुछ समझाऊँगा जो आधुनिक समय में हुआ था और अतीत में क्या चल रहा था। इसके अलावा हम आपको ऐसी कहानियाँ भी बताने जा रहे हैं जो मोबाइल गेम्स, कॉमिक पुस्तकों और इस तरह की चीजों में घटित हो रही हैं। इसलिए हम उम्मीद कर रहे हैं कि जब तक हम यहाँ पीएसजी में Assassin's Creed का यह कवरेज पूरा कर लेंगे, तब तक आपको Assassin's Creed के बारे में वह सब कुछ पता चल जाएगा जो आपको जानना है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।